Hello Students, Good Morning, Standard 4th, Subject English, Unit No. 5, Unit No. 5 का लेशन है Helen Keller, Helen Keller, Helen Keller एक लड़की का नेम है, मतलब उसका नाम है और उसके उपर ये पुरी स्टोरी हमें बताई गई है, तो हमें आज ये Helen Keller वाड़ी स्टोरी पूरी अच्छे से सिखनी है और अंडेस्टेंड करनी है, इसके कीवर्ट्स हमने अगले वीडियो में देखे थे, तो चलो बच्चों, हम श्टार्ट करते हैं ये लेशन, It was the summer of 1880, 1818 में वो summer था, मतलब summer season चल रहा था, A healthy baby girl was born in a small town in Alabama, और एक छोटी नंढ़ी परी बच्ची, बहुत ही स्वस्त थी, मतलब कोई बिमारी नहीं थी, वो बच्ची एक छोटे से घाव, अलबा मामे, मौन हुई, जन्म हुआ उसका, her parents loved her dearly and named her Helen Keller, और उनके ममी पापा उसको बहुत सारा प्यार करते थे, बहुत अच्छे से रखते थे, और उसका नाम, वो बच्ची का नाम उनोंने क्या रखा था, Helen Keller, but one day, लेकिन एक दिन, the baby become ill, and day after day, और एक दिन, वो बच्ची क्या हुई, बिमार हुई, एक दिन, मलब दिन के बाद दिन, दिन वा दिन, दिन वा दिन वो बिमार होने लगी, her favor stayed high, उसको बहुती ज्यादा भुखार आने लगा, उसका भुखार कम होने का नामी नहीं ले र रहा था, everyone in the family tried to help her to get better, उनके family के सारे member उसको अच्छे से ready करने के लिए, मनलब उसका बुखार कम करने के लिए, उसको बिमारी से बाहर लाने के लिए, बहुत सारी कोशिश कर रहे थे, but all they could say was, there is nothing more we can do, लेकिन थ्वीरून सब ने कहा, कि और कुछ भी नहीं है, जो हम कर सकते है, उनसे हो पाया, उतना उन्होंने struggle किया, मतलब सब कुछ किया, डॉक्टर को दिखाया, ये किया, वो किया, बहुत सारा, बहुत सारी कोशिश है उन्ठोने की, उसको बचाने के लिए, लेकिन वो अच्छी हुई, नहीं, The baby may not live, शायद उनको ऐसा लगता था कि शायद बेबी अब जीने वाली नहीं है, Helen Keller अब जीने वाली नहीं है, Helen lived, लेकिन Helen complete हुई, lived, वो जीने लगी, But she was not the same after her illness, लेकिन वो अपनी बीमारी के बाद पहले जैसी रही नहीं थी, उसमें कुछ चेंज आया था, something is very wrong, कुछ तो गलत था, कुछ बात थी उसमें जो बहुती गलत थी, हर मधर से, उसकी ममा ने बोला, कि कुछ तो है जो उसमें बहुती गलत हो रहा है, at last, they found out what was wrong, और last में उन्होंने क्या किया, finally उन्होंने डुढ़ना शुरू किया कि इसमें कुछ तो wrong है, और वो क्या wrong है, वो डुढ़ने की उन्होंने शुरुआत की, वो बच्ची थी, वो सुन नहीं सकती थी, या तो देख नहीं सकती थी, उसकी ममा को exactly पता नहीं चल रहा था कि उसको हुआ क्या है, और दिया है, see or hear, या तो वो देख नहीं पा रही थी, या तो वो सुन नहीं पा रही थी, दबेबी ब्रू इंटो वो चोटी बच्ची में से थोड़ी बड़ी हुई, Her parents felt sorry for her, उसके ममी पापा को उसके लिए बहुती दया आ रही थी, बहुती बुरा लग रहा था, Helen often cried and held on to her mother, Helen अक्सर रोती थी, often यानी अक्सर, तो Helen अक्सर रोती थी और अपनी मा को पकड़ती थी, उनकी गोदी में आ जाती थी, Give the poor child what she wants, her father would say, उसके पापा उसकी ममा को बोलते थी कि बच्ची को जो भी चाहिए तू उसे दे, जब भी बच्ची रोकती थी और अपनी मा के गोदी में आती थी, तो उसके पापा बोलते थी कि बच्ची को जो कुछ भी चाहिए तू उसको दे, Helen कुछ देख नहीं सकती थी या बोल नहीं सकती थी, लेकिन वो ब्राइट यानि बहुती क्रेवर गल थी, होश्यार लड़की थी, बहुत सारी लोग ऐसे थे जो बोल रहे थे कि Helen कुछ पढ़ पाएगी, नहीं, कुछ सीख पाएगी, नहीं, अर मदर डिट नोट एंगरी, लेकिन उसकी मम्मा उन लोगों से सहमत थी, नहीं, उनकी बात मान रही, नहीं थी, Helen is very smart, Helen बहुती smart बच्ची थी, She said and added, the problem is, how can we reach her, तो उसकी ममा ने सोचा कि अब हमें इस problem के पास कैसे पहुचना है, She is locked up inside herself, तो उसकी ममा ने क्या किया, वो लड़की को एक कपरे में बंद कर दिया, Helen may get to grow wild, वो wild, मतलब भी, good manner के साथ बड़ी हुई, नहीं, उसको बोलने की तमीज नहीं थी, ना कुछ खाने की, पीने की, कुछ भी उसमें तमीज थी, नहीं, She would not let anyone calm her hair, वो कभी भी अपने hair को calm करती नहीं थी, उसके hair कभी अच्छे होते नहीं थे, Her clothes, her clothes were always bloody, उसके clothes, उसके जो कपड़े थे, वो always गंदे ही होते थे, She was often angry, वो बहुत ही गुसा करती थी, Sometimes she even lay on the floor and kicked her feet, वो कोई-कोई टाइम तो जमीन पे सो जाती थी, और अपने ही पैर से किक, लात मालती थी, Her parents thought that they should find a teacher for her, तो उसके ममी बापा ने सोचा, कि अब उसके लिए हमें एक teacher की ज़रूरत है, Miss Sullivan, A young teacher agreed to help Helen to learn to see the world, Miss Sullivan करके एक teacher थी, जो Helen को सब कुछ सिखाने के लिए, पुरीत दुनिया दिखाने के लिए, और उसके मदद करने के लिए, ready हुई, Miss Sullivan gave Helen a doll, Miss Sullivan ने Helen को एक doll थी, doll दी, D-O-L-L, spells doll, Helen को doll दी, और उसका spelling उसको बताया, She spelled the wrong word with her fingers into Helen's hand, उसको देख नहीं सकती थी, तो उठोने क्या किया, वो fingers की मदद से उसको स्पेलिक सिखाने की मदद की, She made the letters with special hand sign, उन्होंने वो spelling उसको समझ भी नहीं आ रहा था, डिरेक्ट तो उसको finger, यह हमारी जो finger है, उसकी shine, मतलब ऐसे इसारे से उसको समझाने की कोशिश की, Helen copied her teacher and spelt doll too, तो Helen ने भी अपने teacher की कोपी की और वो समझ नहीं की कोशिश करने लगी, बट she did not understand what she was doing, उसको उसने कोशिश की Helen ने शिखने की, लेकिन वो सीख पाई, मतलब उसको कुछ समझ में ही आ रहा नहीं था, और वो क्या करे वो सोचने लगी, Helen liked Miss Sullivan, Helen को Miss Sullivan अच्छी लगने लगी, she was strict but kind, वो बहुती strict थी, मतलब बहुती strict to nature की थी, कोई भी बच ऐसे जहाने नहीं दे रही थी, लेकिन वो बहुती दया लुटी थी, she spelled lots of words for Helen on her hand, day and night to make Helen understands, उन्होंने ऐसे बहुत सारे words, Helen के हाथ में दे दिये, और Helen थी वो पूरे दिन और राथ, वो spelling से सिखने की और understand करने की या, try करने लगी, one day her teacher made Helen put her hand into running water, एक दिन Helen की teacher ने क्या किया, उसके हैंड पर पानी डाला, एक दिन Helen की teacher ने उसके हाथ पर पानी डाला, then she spelled water, suddenly Helen understood that water meant something wet, तो उसके teacher ने क्या किया, उसके हैंड पर पानी डाला, और बताया कि water, Helen तुरंत समझ गई, कि water मतला कुछ weight होता है, मतलब पानी आपके हाथ पे आता है, तो आपका हाथ बीना होता है, तो उसको समझ में आया कि water यानि कुछ weight होता है, something weight, मतलब कुछ बीना होता है, running over her hand, और वो पानी नीचे आ गया, she understood that words, और वो water वाला wants, अच्छे से समझ गई, कि जब भी कुछ बीना होता है, तो वो क्या होता है, water, where the most important things in the world, मतलब उसको पानी, पानी जब उसके water उसके हाथ पे डाला, तो वो समझ गई, कि इसको हो water बोलेगी, और उसकी मिस सुलिविया ने बताया, कि water मतलब बहुत ही important things है, हमारे world में, पूरी दुनिया में water के बीना, हम कुछ कर सकते नहीं है, what would tell her everything, she wanted to know, और ऐसे सब्द, उसे सब कुछ सिख बताएंगे, और सिखाएंगे, जो वह सिखना चाहती है, ऐसे बहुत सारे words है, जो मिस सुलिविया उसको सिखाती है, और वो सब्द से, वो words से ले, वो पूरी दुनिया देखेंगी, और वो पूरी दुनिया में, जो सुनना और सिखना चाहती है, वो करके दिखाएंगी, तो यहां पर हमारा है लंज केलर वाड़ा वाला चेप्टर फिनीश होता है नेक्स व्लियों में हम वर्क बुक देखेगे थेंक यू